नवजाज शिशियों के माता पिता के लिए योगी सरकार खुशखबरी लेकर आई है अब नवजाज शिशियों के जन पर्मान पत्र के लिए उन्हें आवेदन नहीं करना होगा बल्कि एक एप से आपको तुरन डीटल जन पर्मान पत्र मिल जाएगा इसके लिए योगी सरकार ने अपने मा नवजाज ट्रेकिंग एप को जन पंजीकरन परणाली से जोड़ दिया है इस एप के जरीए प्रदेश के सरकारी एस्पतालों में जन देने वाले बच्चों को ततकार जन पर्मान पत्र जादी कर दिये जाएंगे डिजिडल टेक्नोलोजी का इस्तमाल करने वालों की स्विधा के लिए यी कदम सरकार ने उठाया है राजे के चिकिस्सा स्वास्ते और परिवार कल्यान विभाग के प्रदान सचिप पार्थ सार्ती सेंचर्मा ने बताया कि लखना उसित जनगर्णा संचालत निदेशाले ने सरकारी अस्पतालों में खुदी जन पर्मान पत्र की स्विधा मोहिया कराने के लिए उत्तर परदेश राज्टी स्वास्ते मिशन यूनिसेव और भारत के महापंजी काराले के साथ हाथ मिलाया है ऐसा कर उत्तर परदेश सरकारी स्वास्ते सल्थानों में स्वता जन पंजी करन को लागू करने वाला पहला राज्जे बन गया है इस प्रक्रिया को समझाते वे सेंच शर्मा ने बताये कि सिविल रेजिस्ट्रेशन सिस्टम एप्लिकेशन प्रोग्रामिंग इंटरफेस मानवजाट ट्रेकिंग एप से 17 शेत्रों से आक्रे लेता है मानवजाट ट्रेकिंग एप के जरी आशाकारे करता घर घर जाकर परिवार कल्यान संबंदी डाटा अपडेट करती है इस आक्रे के अधार पर जन परमानपत्र तयार किया जाता है और उस परमानपत्र पर अस्पिताल के रेस्टरा का डिजिचल हस्ताक्षर होता है और उसका CRS पोर्टल भी तदकाल अपडेट हो जाएगा